Umrao Jaan Ada, Mirza Hadi Ruswa. Mirza Hadi Ruswa. 1899 में प्रकाशित उर्दू में लिखे गए उपन्यास umrao jaan ada के लेखक Mirza Hadi Ruswa मूलतः शायर थे। वे उर्दू के अलावा हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत, अरबी, फारसी, हिब्रू और ग्रीक भाषाएँ भी जानते थे। उनका जन्म अठारह सौ सत्तावन या अट्ठावन में लखनऊ में हुआ था। अठारह सौ पिचासी में उन्होंने पंजाब विश्वविद्यालय से स्नातक किया और थॉमस रुड़की कॉलेज से इंजीनियरिंग में डिप्लोमा भी हासिल किया। शुरू में उन्होंने कोटा बलूचिस्तान रेलवे में ओवरसियर की नौकरी की, लेकिन कुछ दिनों बाद वापस लखनऊ आ गए, जहां क्रिश्चियन कॉलेज में अरबी फारसी के व्याख्याता नियुक्त किए गए। 1920-21 में कॉलेज की नौकरी छोड़कर हैदराबाद चले गए। वहां शिक्षा विभाग में अनुवादक की नौकरी मिली। उस दौरान उन्होंने दर्शन शास्त्र की कई महत्वपूर्ण पुस्तकों का उर्दू में अनुवाद किया। 21 अक्टूबर 1931 को हैदराबाद में उनका निधन हुआ। उनकी गज़लों का संकलन अब तक उर्दू में भी प्रकाशित नहीं है, जबकि पांच उपन्यास और दर्जनों अनूदित पुस्तकें उनके जीवन काल में ही प्रकाशित हो गई थी। umrao jaan ada उनका सबसे लोकप्रिय उपन्यास है। रुसवा का दावा है कि यह लखनऊ की एक उनकी समकालीन तवायफ umrao jaan की सच्ची आत्मकथा है। वह अदा तखल्लुस के साथ शायरी भी करती थी। आइए सुनते हैं umrao jaan ada। बाप दादा का नाम लेकर अपना बड़प्पन जताने से क्या फायदा, और सच तो यह है कि मुझे याद भी नहीं। हाँ, इतना जानती हूँ कि फैजाबाद में शहर के किनारे किसी मोहल्ले में मेरा घर था। मेरा मकान पक्का था। आसपास में कुछ कच्चे मकान थे, कुछ झोपड़े थे, खपरैलें थी। रहने वाले भी कुछ ऐसे वैसे लोग ही होंगे, कुछ भिश्ती, नाई, धोबी, कहार। हमारे मकान के सिवा एक ऊंचा घर इस मोहल्ले में और भी था। इस मकान के मालिक का नाम दिलावर खां था। मेरे अब्बा बहू बेगम अवध के नवाबों की प्रथम महारानी साहिबा के मकबरे पर नौकर थे। मालूम नहीं काहे में नाम था, क्या तनख्वाह थी। इतना याद है कि लोग उनको जमादार कहते थे। मेरे एक छोटा भाई था, दिन भर मैं उसे खिलाया करती थी और वह भी मुझसे इस कदर हिला हुआ था कि दम भर के लिए न छोड़ता था। अब्बा जब शाम को नौकरी पर से आते थे, उस वक्त की खुशी हम भाई बहन की कुछ न पूछिए। मैं कमर से लिपट गई, भाई अब्बा अब्बा करके दौड़ा, दामन से चिमट गया। अब्बा की बाँछें मारे खुशी के खिली जाती हैं। मुझको चुमकारा, पीठ पर हाथ फेरा, भैया को गोद में उठा लिया, प्यार करने लगे।
मुझे खूब याद है कि कभी खाली हाथ घर ना आते थे। कभी भुट्टे हाथ में है, कभी बताशों या तिल के लड्डुओं का दोना। हिस्से लगाए जाते। उस वक्त भाई बहन में किस मज़े की लड़ाइयाँ होती थी। वह भुट्टा छीन लिए जाता है, मैं मिठाई का दोना हथिया लेती हूँ। अम्मा सामने खपरेल में बैठी खाना पका रही हैं। अब्बा उधर आके बैठे नहीं, इधर मेरे तकाजे शुरू हो गए। अब्बा, अल्लाह गुड़िया नहीं लाए। देखो मेरे पाँव की जूती कैसे टूट गई है, तुमको ख्याल ही नहीं रहता। लो, मेरा हार सुनार के यहाँ से बन के नहीं आया। छोटी खाला की लड़की की दूध बढ़ाई है, भाई मैं क्या पहन के जाऊँगी? चाहे कुछ भी हो, ईद के दिन तो मैं नया जोड़ा पहनूँगी। हाँ, मैं नया जोड़ा पहनूँगी। जब अम्मा खाना पका चुकती, मुझे आवाज़ देती। मैं जाती और रोटी की टोकरी और सालन की पतीली उठा लाती, दस्तरखान बिछाती। अम्मा खाना निकालती, सब सर जोड़ के खाना खाते, खुदा का शुक्र करते। अब्बा ऐशा की नमाज़ पढ़ के सो रहते। सुबह तड़के उठकर नमाज़ पढ़ते, उस वक्त मैं उठ बैठती और फिर मेरी फरमाइशें शुरू हो जाती। अब्बा वजीफ़ा नमाज़ के बाद खुदा के नाम का जाप पढ़ते हुए कोठे पर चढ़ जाते, कबूतरों को दाना देते, एक दो को हवा में उड़ाते। इतने में अम्मा झाड़ बुहार से फरागत करके खाना तैयार कर लेती थी, क्योंकि अब्बा दिन चढ़ने से पहले ही नौकरी पर चले जाते थे। अब्बा के चले जाने पर अम्मा सीना पिरोना लेके बैठ जाती। मैं भैया को लेकर कहीं मोहल्ले में निकल जाती या दरवाजे पर इमली का पेड़ था, वहाँ चली जाती। हम जोली लड़के लड़कियाँ जमा हो जाते, मैं भाई को बैठा के खुद खेल में लग जाती। हाय, क्या दिन थे, किसी बात की फ़िक्र ही न थी। अच्छे से अच्छा खाती थी, अच्छे से अच्छा पहनती थी। नाक नक्शा भी खैर कुछ ऐसा बुरा न था। नाजुकों में मेरा शुमार न तब था, न अब है। मैं पहनती लाल गुलबदन का पजामा छोटे पांचों का, नैनू की कुर्ती, तंजब की ओढ़नी, हाथों में चांदी की तीन तीन चूड़ियाँ, गले में हार, नाक में सोने की नथनी। कान अभी ताजे ताजे छिदे थे, उनमें सिर्फ़ नीले डोरे पड़े थे। सोने की बालियाँ बनने को गई थीं। मेरी शादी मेरी फूफी के लड़के के साथ ठहरी हुई थी। मंगनी नौ बरस के सिन में हो गई थी। अब उधर से शादी का तकाजा था। मेरी फूफी नवाबगंज में ब्याही हुई थी। हमारे फूफा जमींदार थे। फूफी का घर हमारे घर से ज़्यादा भरा पूरा था। मंगनी होने से पहले मैं कई बार अम्मा के साथ वहाँ जा चुकी थी। वहाँ के कारखाने ही और थे। मकान तो कच्चा था, मगर था बहुत लंबा चौड़ा। गाय, बैल, भैंस बंधी थी। घी दूध की इफरात थी।
अनाज की कसरत थी। भुट्टों की फ़सल में टोकरियों भुट्टे चले आते थे। ईख के ढेर लगे रहते थे। कोई कहाँ तक खाता? मैंने अपने दूल्हा को, यानी जिसके साथ मेरी शादी ठहरी थी, देखा था, बल्कि उसके साथ खेली थी। अब्बा पूरा जहेज का सामान कर चुके थे, कुछ रुपए की फ़िक्र थी। रजब के महीने में शादी तय हुई थी। रात को अब्बा अम्मा में जब मेरी शादी की बातें होती थी, मैं चुपके चुपके सुना करती थी और दिल ही दिल में खुश होती थी। गर्ज की मैं अपनी हालत में खुश थी। दिलावर खां का मकान हमारे घर से थोड़ी दूर पर था। मुआ डकैतों से मिला हुआ था। लखनऊ में बरसों कैद रहा। ना मालूम किसी सिफारिश से छूट आया था। अब्बा से सख्त दुश्मनी रखता था। वजह यह थी कि जब फैजाबाद से गिरफ़्तार हुआ तो चाल चलन की तहकीकात के लिए मोहल्ले के लोग तलब हुए। उनमें अब्बा भी थे। बेचारे यूँ भी दिल के सादे और जबान के सच्चे थे। उस पर तुर्रा यह है कि अदालत के साहब ने उनके हाथ में कुरान दे के पूछा, वेल जमादार, तुम सच सच कहो यह कैसा आदमी है? अब्बा ने साफ़ साफ़ जो उसका हाल था कह दिया। उन्हीं की गवाही पर दिलावर खां कैद हो गया था। यह हाल मैंने अपनी माँ से सुना था। वही कीना उसके दिल में चला आता था। एक दिन उसने अब्बा का कबूतर उतार लिया। अब्बा लेने को न गए, न दिया। अब्बा चार आने देते थे, वह आठ आने माँगता था। अब्बा तो नौकरी पे चले गए और झुटपुटे का वक्त था। खुदा जाने मैं क्यों घर से निकली। देखती क्या हूँ कि वह इमली के नीचे खड़ा हुआ है। कहने लगा, बेटी, तुम्हारे अब्बा पैसे दे गए थे, कबूतर ले लो। मैं उसके दम में आ गई, साथ चली गई। जाके जो देखती हूँ, घर में काली चिड़िया नहीं, अकेला मकान पड़ा है। इधर मैं मकान में दाखिल हुई, उधर उसने अंदर से कुंडी बंद कर ली। चाहती थी कि चीखूं। उसने मुँह में गुदड़ ठूस दिया। मेरे दोनों हाथ रुमाल से कस दिए। इस मकान का एक दरवाज़ा पीछे की तरफ़ था। मुझे ज़मीन पर बैठा के आप गया, दरवाज़ा खोला और पीर बख्श कह के आवाज़ दी। पीर बख्श अंदर आया। दोनों ने मिलकर मुझे बैलगाड़ी पर सवार किया कि गाड़ी चल निकली। मेरे काटो तो खून नहीं, तले की सांस तले और ऊपर की ऊपर। करूँ तो करूँ क्या? कोई बस नहीं। मूजी के चंगुल में थी। दिलावर खां बहली के अंदर मुझे घुटनों के नीचे दबाए बैठा था। हाथ में छुरी लिए था। मुए की आँखों से खून टपक रहा था। पीर बख्श गाड़ी हाँक रहा था और बैल थे कि उड़े चले जा रहे थे।
थोड़ी देर में शाम हो गई। चारों तरफ़ अंधेरा छा गया। जाड़े के दिन थे। सन्नाटे की हवा चल रही थी। सर्दी के मारे मेरी बोटी बोटी काँप रही थी। दम निकला जाता था। आँखों से बारिश जारी थी। दिल में यह ख्याल आता कि किस आफत में फंस गई। अब्बा नौकरी से आए हुए होंगे, मुझे ढूंढते होंगे। अम्मा आफत पीट रही होंगी, छोटा भाई खेल रहा होगा। उसे क्या मालूम होगा कि बहन कहाँ फंस गई। माँ, बाप, भाई, मकान, दालान, अंगनई, बावर्ची खाना सब मेरी आँखों के सामने था, लेकिन यह सब ख्यालात एक तरफ़ और जान का खौफ एक तरफ़। दिलावर खां घड़ी घड़ी छुरी दिखाता था। मुझे ऐसा मालूम होता था कि अब कोई दम से यह छुरी मेरे गले के पार होगी। मारे डर के मुँह से आवाज़ ना निकलती थी। इधर मेरा तो यह हाल था, उधर दिलावर खां और पीर बख्श में हंस हंस के बातें हो रही थी। मेरे माँ बाप और मुझ पर बात बात में गालियाँ पड़ती जाती थी। दिलावर खां, देखा भाई पीर बख्श, सिपाही का पूत बारह बरस के बाद अपना बदला लेता है, अब वह कैसा दिल मिलाता होगा। पीर बख्श, भाई तुमने बेशक इस मसल को असल कर दिखाया, बारह बरस तो हुए होंगे तुम्हें कैद हुए। पूरे बारह बरस हुए। भाई लखनऊ में क्या मुसीबतें उठाई। खैर वह भी तो कोई दिन याद करेगा। यह तो मेरा पहला वार हुआ है, मैं तो उसे जान से मारूँगा। हाँ, यह भी इरादा है। तुम समझते क्या हो, जान से ना मारा तो पठान का बीज नहीं। भाई तुम बात के सच्चे हो, जो कहोगे कर दिखाओगे। देखना। और इसका क्या करोगे? करेंगे क्या, यहीं कहीं मार के नाले में डाल दो, रातों रात बह जाएगी। मैं चौंकी, अपनी मौत का यकीन हो गया। आँखों में आँसू थम गए, दिल में एक धचका लगा, मुँह ढल गया, हाथ पाँव डाल दिए। यह हाल देख के भी मुए कट्टर को तरस ना आया। उसने एक घूंसा ऐसे ज़ोर से मेरे कलेजे पर मारा कि मैं बिलबिला गई। अरे इसे इसे तुम मार डालोगे और हमारा रुपया? गले गले पानी कहाँ से दोगे? हम तो कुछ और ही समझे थे। घर चलो, कहीं से ना हो सकेगा तो कबूतर बेच के दे दूँगा। तुम बेअक्ल हो, कबूतर क्यों बेचो? हम ना एक बात बताएँ। कहो। अरे मियाँ, लखनऊ में चल के इस छोकरी के दाम खड़े कर लो।
जब से अपने मरने का यकीन हो गया था, मुझे इन दोनों मूजियों की बातें अच्छी तरह सुनाई न देती थी। लेकिन पीर बख्श की यह बात जो कान में पड़ी तो फिर अपनी ज़िंदगी का कुछ आसरा बंधा। दिल में उसे दुआएँ देने लगी। दिलावर खान ने कहा अच्छा देखा जाएगा। इसके बाद कुछ देर ये लोग एक पेड़ के नीचे आग जलती देखकर हुक्का भरने के लिए रुक गए। जब फिर गाड़ी चली तो दिलावर खान ने हुक्के का एक कश लेते हुए कहा, ये कितने में बिक जाएगी? और बेचेगा कौन? कहीं पकड़ लिए जाएँ तो और मुश्किल हो। इसका जिम्मा हमारा, हम तो बेच देंगे। अरे मियाँ, तुम्हारी बातें पकड़ेगा कौन? लखनऊ में ऐसे मामले दिन रात हुआ करते हैं। हमारे साले को जानते हो? कौन, करीम? हाँ, उसकी रोटी इसी पर है। बीसियों लड़के लड़कियाँ पकड़ ले गया, लखनऊ में जाके बेच लिए। कितने के बिकते हैं? जैसी सूरत हुई। भला ये कितने की बिक जाएगी? सौ, डेढ़ सौ, जैसी तुम्हारी तकदीर हुई। भाई की बातें, सौ, डेढ़ सौ, इसकी सूरत ही क्या है? सौ भी तो बहुत हैं। अच्छा, इससे क्या, ले चलो, मार डालने से क्या फ़ायदा। इसके बाद दोनों में कानों में कुछ बातें होने लगी जो मैं न सुन सकी। रात भर गाड़ी चलाई, मेरी जान सांसे में थी। मौत आँखों के सामने फिर रही थी। ताकत खत्म हो गई थी, बदन सुन्न हो गया था। नींद तो सूली पर भी आती है। थोड़ी देर में आँख लग गई। उस जमाने में रेल न थी। फैजाबाद से लखनऊ चार दिन का रास्ता था, मगर दिलावर खां इस खौफ से कि कहीं मेरे अब्बा पीछा न करें, ना मालूम किन बीहड़ रास्तों से लाया। कोई आठ दिन में लखनऊ पहुँचे। मुझ निगोड़ी को क्या खबर थी कि लखनऊ कहाँ है, मगर उन दोनों की बातों से समझ गई थी कहाँ लिए जा रहे हैं। लखनऊ में गोमती के उस पार करीम की ससुराल में मुझे ला के उतारा। छोटा सा कच्चा मकान था। करीम की सास मुई मुर्दे सूंघी सी मालूम होती थी। मुझे घर में ले गई और ले जाके एक कोठरी में बंद कर दिया। सुबह होते ही हम लखनऊ पहुँचे थे। मैं दोपहर तक बंद रही। फिर कोठरी का दरवाज़ा खुला। एक जवान सी औरत जो करीम की जोरू थी, तीन चपातियाँ और एक मिट्टी के प्याले में चमचा भर माश की दाल, एक बंधनी पानी की मेरे आगे रख के चली गई। मुझे उस वक्त वह भी नियामत लगा। आठ दिन हो गए थे, घर का पका खाना नसीब न हुआ था। रास्ते में चने और सत्तुओं के सिवा और कुछ मिला ही न था। कोई आधी बंधनी भर पानी पी गई। इसके बाद जमीन पर पांव फैला के सो गई। दो दिन अकेले ही इस कोठरी में गुजारे।
तीसरे दिन एक और लड़की मुझसे उम्र में कोई दो एक बरस बड़ी लाके बंद की गई। करीम खुदा जाने कहाँ से उसे फुसला के लेके आया था। बेचारी चुहक चुहक के रोती थी। मुझे उसका आना गनीमत लगा। जब वह रो धो चुकी तो चुपके चुपके बातें होने लगी। किसी बनिए की लड़की थी, रामदेई नाम था। सीतापुर के पास कोई गांव था, वहां की रहने वाली थी। अंधेरे में तो उसकी शक्ल दिखाई न दी। दिन में जब कोठरी की खिड़की खुली तो उसने मुझे देखा और मैंने उसे। गोरी गोरी थी, बहुत खूबसूरत नाक, नक्शा, डील छरहरा। चौथे दिन उस काल कोठरी से उसकी रिहाई हुई, मैं वहीं रही। फिर तन्हाई नसीब हुई। उसके तीसरे दिन रात के वक्त दिलावर खां और पीर बख्श ने आके मुझे निकाला और अपने साथ ले चले। बहुत घुमा फिरा कर एक बाजार आया। यह वह बाजार था जहां इज्जत फरोशी की दुकानें थी, यानी चौक। हम एक मकान के दरवाजे पर पहुंचे। यह खानम जान का मकान था जहां मुझे जिल्लत, इज्जत, बदनामी, नेकनामी में जो कुछ भी दुनिया में मिलना था मिला। मकान का दरवाज़ा खुला हुआ था। थोड़ी दूर पर जीना था। जीने से चढ़ के ऊपर पहुंचे। वहां सेहन से होते हुए सदर दालान की दाहिनी तरफ के एक चौड़े दालान में खानम जान के पास हम गए। इनकी उम्र कोई पचास बरस की होगी। क्या शानदार बुढ़िया थी। रंग तो सांवला था, मगर ऐसी भारी भरकम औरत जिससे कपड़ों की शान बढ़ती हो, देखी न सुनी। बालों की आगे की लटें बिल्कुल सफेद, उनके चेहरे पर भली मालूम होती थीं। मलमल का दुपट्टा कैसा बारीक चुना हुआ कि शायद ही और किसी का हो। ऊदे पजामे बड़े बड़े पांचों के, हाथों में मोटे मोटे सोने के कड़े, कलाइयों में फंसे हुए, कानों में सादे दो बूंदे लाख लाख बनाव देते थे। उस दिन की खानम की सूरत आज तक याद है। पलंग से लगी हुई कालीन पर बैठी हैं, कंवल जल रहा है, बड़ा सा कामदार पानदान खुला हुआ आगे रखा है, पेचवान पी रही है, सामने एक सांवली सी लड़की नाच रही है। यह उनकी लड़की बिस्मिल्लाह जान थी। हमारे जाने के बाद नाच रुक गया। सब लोग कमरे से चले गए। मामला तो पहले ही हो चुका था। खानम जान, यही छोकरी है? जी हाँ। मुझे पास बुलाया, चुमकार के बिठाया, माथा उठा के सूरत देखी, बोली, अच्छा फिर जो हमने कह दिया है मौजूद है, और वह दूसरी लड़की क्या हुई?
पीर बख्श, उसका तो मामला हो गया। कितने पर? दो सौ पर। अच्छा खैर, कहाँ हुआ? एक बेगम साहिबा ने अपने साहिबजादे के वास्ते मोल लिया है। सूरत शक्ल की अच्छी थी तो इस कदर हम भी दे निकलते। तुमने जल्दी की। मैं क्या करूँ? मैंने तो बहुत समझाया। मेरे साले ने न माना। दिलावर खां, सूरत तो इसकी भी अच्छी है, आगे आपकी पसंद। खैर, आदमी का बच्चा है, जो कुछ है आपके सामने हाजिर है। दिलावर खां, अच्छा तुम्हारी ही इज़्ज़त सही। यह कह के खानम ने हुसैनी को आवाज़ दी। हुसैनी गुदबुदी सी सांवली अधेड़ औरत सामने आके खड़ी तो उन्होंने संदूकचा लाने को कहा। उसने ला के सामने रख दिया। खानम साहब ने संदूकचा खोला, बहुत से रुपए दिलावर खां के सामने निकाल के रख दिए। बाद को मालूम हुआ कि सवा सौ थे। दिलावर खां और पीर बख्श सलाम करके चले गए तो खानम साहब पूछने लगी, हुसैनी, यह छोकरी इतने दामों कुछ महँगी तो नहीं मालूम पड़ी? महँगी? मैं कहती हूँ सस्ती है। सस्ती भी नहीं है, खैर होगी। सूरत तो भोली भाली है, खुदा जाने किसकी लड़की है। हाय, माँ बाप का क्या हाल होगा? कहाँ से मुँह पकड़ लाते हैं, जरा भी खुदा का खौफ नहीं। हम लोग तो बेकसूर हैं, पाप उन्हीं मुंहों पर होता है। यहाँ ना बिकती कहीं और बिकती। खानम साहब, यहाँ फिर भी अच्छी रहेगी। आपने सुना नहीं, घर में लौंडियों की क्या गतें होती हैं। कुछ देर दोनों इसी तरह बातें करती रहीं। फिर बुआ हुसैनी ने बड़ी मिन्नत से कहा, बीबी, ये छोकरी मुझे दे दीजिए, मैं पालूँगी, माल आपका है, खिदमत मैं करूँगी। अब तक बुआ हुसैनी खड़ी हुई थी, अब बैठकर मुझसे बातें करने लगी। नाम पूछा तो मैंने बताया अमीरन। खानम बोली, भाई यह नाम तो हमें पसंद नहीं, हम तो उमराव कह के पुकारेंगे। फिर हुसैनी ने मुझसे कहा, सुना बच्ची, उमराव के नाम पर तुम बोलना, जब बीबी कहें उमराव तो तुम कहना जी। उस दिन से उमराव मेरा नाम हो गया। थोड़े दिनों बाद जब मैं रंडियों की गिनती में आई तो लोग umrao jaan कहने लगे। खानम साहब मरते दम तक उमराव कहा करती थी और बुआ हुसैनी उमराव साहब कहती थी।
खानम का मकान था कि एक परिस्तान था। जिस कमरे में जा निकलो सिवा खाने, बजाने, हँसी मज़ाक के और कोई चर्चा न थी। अगरचे कमसिन थी, मगर फिर भी औरत जात बड़ी होशियार होती है। मैं अपने मतलब को समझती थी। बिस्मिल्लाह खुर्शीद को गाते नाचते देखकर मेरे दिल में भी खुद ब खुद उमंग सी पैदा होती। मैं अपने आप गुनगुनाने और थिरकने लगती। इसी अरसे में मेरी भी तालीम शुरू हो गई थी। मेरी तबीयत गाने बजाने के लिए बहुत मुनासिब पाई गई। आवाज़ भी पक्के गाने के लायक थी। सरगम साफ होने के बाद उस्ताद ने आस्ताई शुरू करा दी। उस्ताद जी बहुत उसूल के तालीम देते थे। हर एक राग का सुर ब्यौरा ज़बानी याद कराया जाता था और वही गले से निकलवाया जाता था। मजाल न थी कि सुर कोमल से अत कोमल, शुद्ध से अति शुद्ध या तीव्र से तीव्रतर हो जाए। खानजान की नौचियों यानी शरीफ और ख़ानदान वाली रंडियाँ दूसरे लड़कियों को खरीद लेती हैं। ये खरीदी लड़कियाँ नौचियाँ कहलाती हैं। उनको सिर्फ नाच गाने की तालीम नहीं दी जाती थी, बल्कि लिखने पढ़ने के लिए मकतब भी था। मौलवी साहब नौकर थे। दस्तूर के मुताबिक मैं भी मकतब में भेजी गई। मेरी परवरिश बुआ हुसैनी ने अपने ज़िम्मे ली थी, इसीलिए मुझ पर मौलवी साहब की ख़ास तवज्जो थी। यह उन्हीं की जूतियों की बदौलत है कि जिस अमीर रईस की महफिल में गई, हैसियत से ज़्यादा मेरी इज्जत हुई। लायक फायक साहबों के जलसे में मुंह खोलने की हिम्मत हुई। शाही दरबारों में शिरकत करने का मौका मिला। आला दर्जे की बेगमात के महलों में गुजर हुआ। मौलवी साहब ने बहुत प्यार से पढ़ाया। अलिफ बे से शुरू करा के फारसी की गुलिस्तान बोस्तां तक पढ़ाया। मंतिक की दो किताबें पढ़ाई, इमला दुरुस्त कराया, खत लिखाए। शेर व शायरी का शौक़ उन्हीं से शुरू हुआ। सात आठ बरस मैं मौलवी साहब से पढ़ती रही। मकतब में मुझ समेत तीन लड़कियां थीं और एक लड़का था, मिर्ज़ा गौहर। मिर्ज़ा हद का शरीर था, बदजात। सब लड़कियों को छेड़ा करता था। किसी को मुंह चिढ़ा दिया, किसी के चुटकी ले ली, इसकी चोटी पकड़ के खींच ली, उसका कान दुखा दिया, दो लड़कियों की चोटियां एक में जकड़ दी। गर्ज की उसके मारे नाक में दम था। लड़कियां भी खूब धपियाती थी। मौलवी साहब भी खूब खूब सजा देते थे, मगर वह कि अपनी आनी बानी से न चूकता था। सबसे बढ़ के मेरी गत बनाता था। मैंने भी मौलवी साहब से कह कह के वो वो मार पिटवाई, मगर बेगैरत किसी तरह बाज ना आया। आखिर मैं भी चुगलियां खाते खाते थक गई। मेरी फरियाद पर मौलवी साहब उसको ऐसी बेदर्दी से सजा देते थे कि खुद मुझे तरस आ जाता था।
गौहर मिर्ज़ा के इस मकतब में आने की वजह भी बुआ हुसैनी थी। नवाब सुल्तान अली खां एक बड़े आला ख़ानदान के रईस थे। तोप दरवाजे में रहते थे। उनका बन्नो डोमनी से रस्म था। उन्हीं से ये लड़का पैदा हुआ। नवाब साहब से मुलाकात बंद हुए एक अरसा हो गया था, मगर वह लड़की की परवरिश के लिए दस रुपया माहवार दिए जाते थे और बेगम साहिबा से चोरी छुपे कभी कभी बुला के देख भी लिया करते थे। बन्नो काजी के बाग की रहने वाली थी, वहीं बुआ हुसैनी के भाई का घर था। गौहर मिर्ज़ा बचपन से ही बेहद शरीर थे, सारे मोहल्ले की नाकों दम रखते थे। माँ ने मस्जिद में मौलवी के यहाँ पढ़ने को बैठा दिया, लेकिन वहाँ भी यह हाल किया कि एक दिन मौलवी साहब मिर्ज़ा के कान पकड़े हुए बन्नों के दरवाजे पे आए और लो साहब अपना लड़का, हम इसे ना पढ़ाएंगे कह के चले गए। उस वक्त बुआ हुसैनी अपने भाई के यहाँ गई हुई थी। बन्नों ने कहा, भाई इसको बुला के अपने मौलवी साहब के पास ले जाओ। और दूसरे दिन बुआ हुसैनी के भाई अली बख्श एक थाल में मिठाई लिए गौहर मिर्ज़ा को वहां छोड़ गए। बुआ हुसैनी ने खुशी खुशी मिठाई तकसीम कर दी और मिर्ज़ा को मौलवी साहब के पास बैठा दिया। इसी तरह मेरी ज़िंदगी खानम के मकान पर गुजर रही थी। इस दरमियान में कोई ऐसी बात नहीं हुई जिसका बयान ज़रूरी हो। हाँ, बिस्मिल्लाह की मिस्सी यानी ख़ानदानी रंडियों के यहाँ पेशा नहीं होता, बल्कि नौकरी होती है। कभी कभी तो एक रंडी सारी ज़िंदगी एक ही आदमी की नौकर रहती है और दूसरा आदमी उसके साथ हंसी मजाक भरे कर ले, शरीर को हाथ नहीं लगा सकता। उनके यहाँ जब लड़की जवान होने पर पहली बार नौकरी करती है तो उसी तरह से खुशी मनाई जाती है और जलसे होते हैं, जैसे घर गृहस्थों में शादी के मौके पर। इस रस्म को मिस्सी कहते हैं। तो बिस्मिल्लाह की मिस्सी बड़े धूम से हुई। मेरी आंखों के देखते शाही ज़माने से लेकर अब तक फिर वैसी मिस्सी नहीं हुई। दिलाराम की बारह दरी इस जलसे के लिए सजाई गई थी। अंदर से बाहर तक रोशनी थी। शहर की रंडियां, डोम डोम यानी नीच जाति के ख़ानदानी रंडियां, ठाड़ी, ख़ानदानी मिरासी, तबलची, सरंगिए, कश्मीरी भांड तो थे ही। दूर दूर से डरेदार ऊंची जाति की ख़ानदानी रंडियां तवायफें बुलाई गई थी। बड़े बड़े नामी गवैये दिल्ली तक से आए थे। सात दिन रात गाने बजाने की सोहब रही। खानम ने जैसे दिल खोल के हिस्से तकसीम किए, उसका आज तक नाम है।
बिस्मिल्लाह खानम की इकलौती लड़की थी। जो कुछ ना होता कम था। और फिर नवाब छब्बन साहब ने अपनी दादी उमद तुल्खा खान बेगम की जायदाद पाई थी। बहुत ही कमसिन नवाबजादे थे। खानम ने खुदा जाने किन तरकीबों से कंपा मारा कि बेचारे फंस ही तो गए। नवाब साहब के पच्चीस तीस हज़ार रुपए इस जलसे पर खर्च हुए। इसके बाद बिस्मिल्लाह नवाब साहब की मुलाजिम हो गई। बाहर के किसी अफसर के साहबजादे थे। पढ़ने के लिए लखनऊ तशरीफ़ लाए थे। घर से खुशहाल थे। वालिद मरहूम रिश्वत व नजराने से एक बड़ा इलाका इनका खर्च के लिए छोड़ गए थे। कुछ लोग यहाँ आके अच्छे रहे, फिर जो लखनऊ की हवा लगी तो तमाशबीन के इल्म में होशियार हो गए। नाम था राशिद अली और राशिद तखल्लुस करते थे। लखनऊ के किसी उस्ताद ने शागिर्द बना लिया था। तखल्लुस पर बहुत घमंड करते थे। जो मुलाजिम साथ आए थे, रखन मियाँ कहते थे। लखनऊ वालों ने इनको राजा का लकब दे दिया, मगर इस नाम और लकब में किसी कद्र देहातीपन था और आप लखनऊ के अंदाज में चलना चाहते थे, इसीलिए थोड़े दिनों में नवाब साहब बन गए। जब घर से आए थे, दाढ़ी मुंह पर थी। लखनऊ की हवा लगते ही पहले कतरवा हुई, फिर खश खश और थोड़े दिनों में बिल्कुल सफाया हो गया। दाढ़ी मुंडने से चेहरा बदनुमा हो गया, मगर आप अपने को बहुत हसीन समझते थे। खुद ही बहुत तबीयतदार आदमी थे, फिर लायक दोस्तों का साथ। चंद ही दिनों में ऊंचे ऊंचे कमरों तक पहुंच हो गई। पहुंच कैसी, बेतकल्लुफी बढ़ गई। नायिकाओं का बड़ा अदब करते थे। जिस रंडी से एक रात का भी वास्ता हो गया, उसकी नायिका को सबके सामने अम्मा जान कहते थे और झुक के तस्लीम करते थे, ताकि यारों पर जाहिर हो जाए कि आप यहाँ के आने वालों में हैं। गाने में भी आपको कमाल हासिल था। ठुमरियां खुद लिखते थे, खुद धुन बना के गाते थे और खुद ही भाव बताते थे। और तो जो कुछ था मुंह से तबला खूब बजाते थे। घर से बेरोक टोक रुपया चला आता था। माँ बेचारी यह समझ के कि लड़का पढ़ने गया है, जो मंगाते भेज देती। लखनऊ के बेफिक्रे सफ़ेद पोश ऐश पसंद मुफ्त खोरों का साथ था। इन्हीं यारों के कहने सुनने से मेरे बारे में ख्याल पैदा हुआ, जिसे बढ़ा के इश्क और उसके बाद पागलपन तक पहुंचाया गया।
खानम खिंची रही, कहती रही कि लड़की अभी कमसिन है। बड़ी आरज़ू मिन्नत के बाद पाँच हज़ार तोड़ हुआ। आप रुपया लेने के लिए गाँव गए और माँ से छुपा के दो गाँव रहन रख के बीस पच्चीस हज़ार रुपया लेके लखनऊ आए। दीवान जी की मार्फत पाँच हज़ार रुपया खानम के खजाने में आ गया। बुआ हुसैनी ने हाथ पाँव फैलाए, पाँच सौ नजर न्यास के नाम पर ले मरी। मैं उनके सर मढ़ी गई। छह महीने लखनऊ रहे, सौ रुपया माहवार देते रहे। फरमाइशों का ज़िक्र नहीं। जो कुछ मुझे खुफिया दिया वह बुआ हुसैनी के पास रहता था। खानम को उसकी खबर न थी। अब मैं गोया आज़ाद हो गई। दो मेहरियाँ, दो खिदमतगार मेरे लिए खास मुलाजिम हुए। फाटक के पावाला कमरे मेरे रहने के लिए सजा दिया गया। दो चार मर्द आदमी शरीफजादे मेरे पास भी आके बैठने लगे। यूँ तो मैं पहले पहल बिस्मिल्लाह की मिस्सी में नाची गाई थी, मगर मेरा पहला मुजरा नवाब शुजाअत अली खां के लड़के की शादी में हुआ। वह महफिल भी यादगार थी। नवाब की बारादरी के शान से सजी थी। बेशकीमती शीशों के आलों की रोशनी से रात को दिन हो गया था। अतर और फूलों की खुशबू से तमाम महफिल बसी हुई थी। धुआंधार हुक्कों की खुशबुओं, गिलौरियों की महक से दिमाग तर थे। मेरा सिन कोई चौदह बरस का था। उस जमाने में बड़ौदे से एक बाईजी आई हुई थी। तमाम शहर में उनके गाने की धूम थी। बड़े बड़े गवैये कान पकड़ते थे। मालूमात ऐसी कि गोया पोथियाँ उनकी जबान की नोक पे थी। गला वह कि चार मोहल्ले उधर आवाज़ जाए। मगर वाह, खानम साहब क्या रंग देखती थी कि उनके बाद मुझे खड़ा कर दिया। मुझे तो क्या तमीज थी। मगर समझदार लोग हैरान थे कि खानम साहब क्या करती हैं। भला बाई जी के सामने इस छोकरी का रंग जमेगा? तमाम पर रंग जम गया। हर लफ्ज पर वाह वाह, हर सम पर आहा हा आहा हा। एक एक शेर आठ दस मर्तबा पढ़ाया गया। इस गज़ल पर मेरा मुजरा खत्म हुआ और दूसरे मुजरे में फिर यही गवाई गई। मुजरे के दूसरे दिन बुआ हुसैनी मेरे कमरे में आई। साथ में एक खिदमतगार था। इतना कह के कि देखो उमराव साहब, यह क्या कहता है? वह कमरे से बाहर जा बैठी। खिदमतगार ने सलाम करके कहा, मुझे नवाब सुल्तान साहब ने भेजा है, जो कल रात दूल्हा के दाहिनी तरफ़ बैठे थे। उन्होंने फरमाया है कि मैं किसी वक्त आपके पास आना चाहता हूँ, लेकिन शर्त यह है कि जब मैं आऊँ तो कोई और ना हो, और उस गज़ल की नकल मांगी है जो कल रात आपने गाई थी। मैं?
नवाब साहब से मेरी तस्लीम कहना और कहना कि शाम को जब चाहिए तशरीफ़ लाइए, आपका घर है, तखलिया हो जाएगा। गज़ल के लिए कल किसी वक्त आना, लिख दूंगी। दूसरे दिन पहर दिन चढ़े खिदमतगार आया। मैं कमरे में अकेली बैठी थी। गज़ल की नकल मैंने कर रखी थी, उसके हवाले की। उसने पांच अशरफियां कमर से निकाल के मुझे दी और कहा, नवाब साहब ने फरमाया है कि आपके लायक तो नहीं है, मगर पान खाने के लिए मेरी तरफ से कबूल कीजिए। आज रात चिराग जले बाद में मैं ज़रूर आऊँगा। खिदमतगार सलाम करके चला गया तो मुझे ख्याल हुआ कि बुआ हुसैनी को बुला के अशरफियाँ दे दूँ, वो खानम के हवाले कर देंगी। फिर एक दफ़े जो अशरफियों की तरफ देखा, चमकती हुई नए घान की अशरफियाँ, भला मेरे दिल से कब निकलती हैं। संदूकचा वंदूकचा तो मेरे पास न था, पलंग के नीचे दबा ली। नवाब साहब कभी खान के मान पर नहीं आए। हफ्ते में दो तीन बार अपने दोस्त के यहाँ बुला भेजते थे। अजीब मज़े की सोहबत रहती थी। कभी शेर व शायरी का चर्चा होता, कभी वह गाते, कभी मैं। जब याद आता है उन जलसों की तस्वीर आंखों के सामने आ जाती है। मुझे उनसे और उन्हें मुझसे मोहब्बत थी। दोनों की तबीयतें कुछ ऐसी मिलती थी कि अगर उम्र भर का साथ होता तो अफसोस ना होता। जैसा उनसे दिल मिला कभी किसी और से ना मिला, मगर किस्मत ने साथ न दिया। वे जैसे बहुत जल्द खत्म हो गए, हम लोग अलग हो गए। खानम की नौचियों में यूं तो मेरे सिवा हर एक अच्छी थी, मगर खुर्शीद का जवाब न था। परी की सूरत, रंग मैदा जैसा साफ, नाक नक्शा गोया कुदरत के मालिक ने अपने हाथ से बनाया था। आंखों में मालूम होता था मोती कूट कूट के भर दिए हैं। हाथ पांव सुडौल, भरे भरे बाजू, गोल कलाइयां और जो कपड़ा पहनती बदन पर ऐसा फबता कि मालूम होता इसी के लिए बना है। अदाओं में वह मिठास, वह भोलापन कि जो एक नज़र से देखे हजार जान से फरेफ्ता हो जाए। जिस महफिल में जाके बैठ गई, मालूम हुआ कि शमा जल उठी। बीसियों रंडियां बैठी हों लेकिन निगाह इसी पर पड़ती थी। यह सब कुछ था मगर तकदीर की अच्छी ना थी। और तकदीर को भी क्यों इल्ज़ाम दीजिए, खुद अपने हाथों खराब की। सच तो यह है कि वह रंडी पने के लायक न थी। बैंसवाड़ा के एक जमींदार की लड़की थी। सूरत से शराफत टपकती थी, लेकिन यह भूत सवार था कि कोई मुझे चाहे। यूं खुद वह प्यार के लायक थी, कौन ऐसा होगा जो उस पर लट्टू ना हो जाता हो।
पहले तो प्यारे साहब की मोहब्बत थी, हज़ारों रुपए का सलूक किया, वाकई जान देते थे। खुर्शीद ने भी खूब कसा। जब इत्मीनान हो गया तो खुद ही जान देने लगी। इंतज़ार में दिन दिन भर खाना न खाती। किसी दिन इत्तेफाक से ना आ सके तो आंसुओं की धार बहा देती। हम सबने सलाह दी कि देखो खुर्शीद, ये मर्दुए किसी के नहीं होते। तुम्हारी तो सिर्फ़ आशनाई है, निकाह नहीं हुआ, ब्याह नहीं हुआ। पछताओगी? प्यारे साहब ने जो देखा कि रंडी प्यार करती है तो लगे ऐंठने। या तो आठों पहर बैठे रहते थे, या अब हैं कि दो दो दिन नहीं आते और खुर्शीद जान दिए देती है। खानम को उसकी सूरत से नफरत हो गई। यहाँ तक कि आना, जाना, खाना, पीना, आदमियों की तनख्वाह सब बंद कर दिया। मगर खुर्शीद के दिल में इश्क इस कद्र भरा था कि किसी मर्द आदमी के पास होती तो खूब निभा होता, उम्र भर मर्द पाँव धो धो के पीता। खुर्शीद की जात से खान को बड़ी उम्मीदें थी। वाकई उसमें रंडीपन होता तो लाखों पैदा करती, अच्छे अच्छे मरते थे। मगर जब देखा मुँह थूथा लिए बैठी है और किसी का इश्क सवार है, हर एक से बेरुखी है तो लोगों ने भी आना छोड़ दिया। अब सिर्फ़ प्यारे साहब ही रह गए। उनका यह हाल हुआ कि उनके वालिद से बादशाह नाराज़ हो गए। घर जब्त कर लिया, जागीर छीन ली। प्यारे साहब बेचारे मोहताज हो गए। यह सब कुछ हुआ मगर खुर्शीद की मोहब्बत में कमी ना आई। अब प्यारे साहब से यह जिद हो गई कि घर में बिठा लो। प्यारे साहब ने खानदान की इज़्ज़त का ख्याल करके या यूँ कहिए कि बाप के डर से मंजूर न किया। खुर्शीद की आस टूट गई। खुर्शीद बहुत ही सीधी औरत थी। लोग फुसला फुसला के सैकड़ों रुपए खा गए। ऐसी नेक दिल और नेक मिजाज औरतें बहु बेटियों में कम होती हैं। रंडियों का क्या ज़िक्र? कभी गुस्सा ना आता था। बस एक बार आया, जिस दिन प्यारे साहब की शादी होने वाली थी। वह मांझे का जोड़ा पहन के आए। खुर्शीद पहले तो चुपकी बैठी रही। थोड़ी देर बाद उसके गालों पर सुर्खी दिखाई दी। धीरे धीरे गाल लाल भभूका हो गए। वह उठी, प्यारे साहब के कपड़े फाड़ डाले और फिर जो रोना शुरू किया तो दो दिन तक रोया की। तमाम दुनिया ने समझाया, न माने। आखिर बुखार आने लगा। दो महीने बीमार रही, लेने के देने पड़ गए। हकीमों ने कह दिया, दिख है, लेकिन खुदा की मेहरबानी से दो महीने बाद तबीयत अपने आप ठीक हो गई। प्यारे साहब से बात खत्म हो गई। इसके बाद और लोगों से मुलाकात हुई, मगर दिल किसी से न लगा और किसी का दिल उससे। ऊपर से मिलती थी, दिल न मिलता था।
खुर्शीद पर उस दिन गजब का जोबन था। गोरी रंगत मलमल के धानी दुपट्टे से फूटी पड़ती थी। बड़े बड़े पांचों का ऊदी ग्रंट का पजामा संभाले नहीं संभलता था। फंसी फंसी करके कयामत ढा रही थी। हाथ गले में हल्का हल्का जेवर था। नाक में हीरे की कील, कानों में सोने की बालियाँ, हाथ में कड़े, गले में मोतियों का कंठ। सामने कमरे में आदमी के कद का शीशा लगा था। वह अपनी सूरत देख रही थी और गम कर रही थी कि इस गजब की सूरत और कोई देखने वाला नहीं। चेहरा उदास हो गया। वह उदासी भी गजब कर रही थी। अच्छी सूरत वालों को सब कुछ अच्छा लगता है। उस वक्त उसे देखकर दिल पसीजा जा रहा था और कोई मिसाल नहीं बन पड़ती। मालूम होता था कि किसी शायर ने कोई दर्द भरा शेर कह दिया। गौहर मिर्जा ने मोती झील के किनारे फर्श बिछवा दिया था। वहीं जाके ठहरे। इधर उधर फिरते रहे। शाम से दो घड़ी रात तक मेले की सैर की। फिर घर चलने की ठहरी। अपनी अपनी डोलियों में सवार हुए। अब जो देखते हैं तो खुर्शीद जान की डोली खाली है। तमाम तलाश किया, उनका कहीं पता न मिला। आखिर मायूस होके घर वापस आए। खानम ने सुनते ही सिर पीट लिया। तमाम घर को सदमा हो गया। खुर्शीद की बहुत तलाश की गई, मगर कोई पता न चला। उसके गुम होने के डेढ़ महीने के बाद एक साहब, जिनका पहनावा शहर के बांकों जैसा था, सांवला रंग, छरहरा बदन, एक दोशाला कमर से लपेटे और एक सर से बांधे, मेरे कमरे में दन्नाते चले आते और आने के साथ ही सामने कालीन के किनारे बैठ गए, जिससे मालूम हुआ कि तबीयत में कमीनापन है या अभी आए हैं। रंडियों के यहाँ कम जाने का इत्तेफाक हुआ है। उस वक्त मैं अकेली बैठी थी। मैंने बुआ हुसैनी को आवाज़ दी। उनके सामने में आते ही वह साहब उठ खड़े हुए और कुछ बेतकल्लुफी के साथ बुआ हुसैनी का हाथ पकड़ लिया। अलग ले जाकर बातें करने लगे। इसके बाद बुआ हुसैनी खानम के पास गईं। वहाँ से आकर फिर बातें हुई। आखिरी बात यह थी कि महीने की तनख्वाह पेशगी देनी होगी। उन साहब ने कमरबंद से रुपए निकाले। बुआ हुसैनी ने गोद फैलाई। उन्होंने छन्न से फेंक दिए। बुआ हुसैनी ने बोला, ये कितने हैं? नहीं मालूम, गिन लीजिए। ऐसे मुझे तो निकोड़ा गिनना भी नहीं आता। मैं जानता हूँ, पचहत्तर रुपए होंगे, शायद एक दो कम हो या ज़्यादा। मियाँ, पिछहत्तर किसे कहते हैं? तीस, बीसी और पंद्रह या पच्चीस कम सौ?
पच्चीस कम सौ? तो ये कितने दिन की तनख्वाह हुई? पंद्रह दिन की। बाकी पंद्रह दिन की कल आ जाएगी तो पूरे डेढ़ सौ आपको पहुँच जाएँगे। ये चर्चे सुन के मुझे बहुत बुरा मालूम हुआ। यकीन हो गया कि ऐसे वैसे ही होंगे, मगर मजबूर थी। रंडी का पेशा था और पराए बस में थी। करती तो क्या करती? बुआ हुसैनी रुपए लेकर खानम के पास गई। खानम उस वक्त नहीं मालूम किस नेकी के दम में थी कि फ़ौरन मंजूर कर लिया। मुझे ताज्जुब हुआ इसलिए कि बड़े बड़े रईसों से रुपए के मामले में एक दम के लिए मोहब्बत नहीं करती थी और इस वक्त एक दिन का वादा मान लिया। इस मामले में तय होने के बाद वह साहब मेरे कमरे में रात को रहे। कोई एक पहर रात बाकी होगी। मुझे ऐसा मालूम हुआ जैसे किसी ने कमरे के नीचे आके खटका दिया। वह साहब फ़ौरन उठ बैठे और कहा, अब मैं जाता हूँ, कल रात को फिर आऊँगा। चलते वक्त पाँच अशरफियाँ और तीन अंगूठियाँ एक से एक अच्छी मुझको दी और कहा, ये तुम अपने पास रखना, खानम को न देना। मैंने खुशी खुशी हाथ में पहनी और अपनी उंगलियों को देखने लगी। मुझे बहुत ही खूबसूरत मालूम हो रही थी। फिर संदूकचा खोला और अशरफियों और अंगूठियों को चोर खाने में रख दिया। दूसरी रात को फिर वह साहब आए। उस वक्त मैं गाना सीख रही थी। वह एक किनारे आकर बैठ गए। गाना हुआ किया। उन्होंने पाँच रुपए साजिंदों को दिए। उस्ताद जी और सारंगी खुशामद की बातें करने लगे। उस्ताद जी ने उनकी कमर में जो दोशाला बंधा हुआ था उसे ऐंठने का फ़िक्र की। मुँह खोल के मांग लिया, मगर वार खाली गया। उन्होंने न दिया। कहा, रुपया पैसा जिस चीज़ को कहिए मौजूद है, मगर यह दोशाला नहीं दे सकता। यह एक दोस्त की निशानी है। उस्ताद जी अपना सा मुँह लेके चुप हो गए। बुआ हुसैनी को उन्होंने पिछहत्तर रुपए गिना दिए। ऊपर से पाँच रुपए इनाम के दिए। वह चली गई। जब वह और मैं सिर्फ़ दो आदमी कमरे में रह गए तो मैंने पूछा कि आपने मुझे कहाँ देखा जो यह इनायत की? ऐशबाग के मेले में। और फिर आए दो महीने के बाद? मैं बाहर चला गया था और अब फिर जाने वाला हूँ। अब मैंने रंडीपन की लगावट शुरू की। तो हमें छोड़ के चले जाइएगा? नहीं, बहुत जल्द आऊँगा। और आपका मकान कहाँ है? मकान तो फर्रुखाबाद में है, मगर यहाँ बहुत काम रहता है, ज़्यादातर यहीं रहता हूँ। कुछ दिनों के लिए बाहर चला जाता हूँ और फिर चला आता हूँ।
और यह दुशाला किसकी निशानी है? किसी की नहीं। मैं समझ गई। किसी आशना की? नहीं, तुम्हारे सर की कसम मेरी कोई आशना नहीं है। बस तुम ही हो, जो कुछ हो। तो फिर मुझे दे दीजिए। मैं नहीं दे सकता। यह बात मुझे बहुत बुरी लगी। इतने में उन्होंने बड़े बड़े मोतियों की माला और एक जोड़ा हीरे जड़े कंगन और दो सोने की अंगूठियाँ मेरे आगे रख दी। ये सब तो मैंने खुशी खुशी उठा लिए और संदूकचा खोल के बंद करने लगी। मगर मुझे ताज्जुब हुआ कि हज़ारों का माल तो यूँ दे देते हैं, मगर दोशाला ज़्यादा से ज़्यादा पाँच सौ का होगा। इसमें क्यों इनकार करते हैं? वैसे मुझे दोशाला पसंद नहीं था जो जिद करती। इन साहब का नाम फैज़ अली था। पहर डेढ़ पहर रात गए आते और कभी आधी रात को कभी पिछले पहर उठ के चले जाते थे। महीने डेढ़ महीने में कई बार मैंने खटके या सीटी की आवाज़ सुनी और फैज़ अली उठ के चले जाते। उनसे रस्म हुए कोई डेढ़ महीना भी नहीं गुजरा होगा कि मेरा संदूकचा सादे और जड़ाऊ जेवरों से भर गया। अशरफियों और रुपयों की तो कोई गिनती ही नहीं थी। अब मेरे पास खानम और बुआ हुसैनी से छुपकर दस बारह हज़ार का माल हो गया था। फैज़ अली से मुझको अगर मोहब्बत ना थी तो नफरत भी ना थी। नफरत होने की कोई वजह भी न थी। एक तो कोई वह बदसूरत न थे, दूसरे लेना देना अजीब चीज़ है। मैं सच कहती हूँ कि उन दिनों जब तक वह ना आते थे मेरी आँखें दरवाजे की तरफ़ लगी रहती थी। गौहर मिर्ज़ा का आना जाना अब सिर्फ़ दिन में होता था। शाम को आने वाले भी समझ गए थे कि मैं किसी की पाबंद हो गई हूँ, इसलिए जल्दी ही खिसक जाते थे। जो जम के बैठते, उनकी मैं किसी बहाने से टाल देती थी। इस दौरान फैज़ अली का मुझसे बहुत मोहब्बत हो गई, जो कई तरह से ज़ाहिर होता था। अगर मेरा दिल गौहर मिर्ज़ा की तरफ़ झुका ना होता तो मैं ज़रूर फैज़ अली को मोहब्बत करने लगती और दिल दे देती। फिर भी मैंने उसका दिल रखने और रख रखाव में कोई कमी न की। वह समझते थे कि मुझे भी उनसे मोहब्बत है। जो कुछ वह मुझे छुपा के देते थे, उसकी किसी को कानों कान खबर न थी। खानम और बुआ हुसैनी के कहने से मुझे फरमाइशें भी करनी पड़ती थीं। उनकी बातों को पूरी करना भी फैज़ अली अपना फ़र्ज़ समझते थे। उन्हें रुपए पैसे की कोई परवाह न थी। ऐसा दिलदार आदमी मैंने न रईसों में देखा, न शहजादों में। रोज़ाना की तरह फैज़ अली कोई पहर रात गए तशरीफ़ लाए। आते ही कहने लगे, आज हम बाहर जा रहे हैं, परसों आएँगे। देखो umrao jaan, जो कुछ हमने तुम्हें दिया है उसकी किसी पर ज़ाहिर न करना, बुआ हुसैनी को न देना और न खानम को दिखाना, तुम्हारे काम आएगा। हम परसों ज़रूर आ जाएँगे।
अच्छा यह कहो कि हमारे साथ थोड़े दिन के लिए बाहर चल सकती हो? तुम जानते हो कि मैं अपने बस में नहीं। खानम साहब को हक है, जाने दें, न दें। उनसे कहो, वह राजी हो तो मुझे क्या ऐतराज? सच है, तुम लोग बड़े बेवफा होते हो। हम तुम पर जान देते हैं और तुम ऐसा सूखा जवाब देती हो। अच्छा बुआ हुसैनी को बुलाओ। कहाँ? फर्रुखाबाद। मैं कोई ऐसा वैसा आदमी नहीं हूँ। मेरी वहाँ रियासत है, इस वक्त मैं दो महीने के लिए वहाँ जाता हूँ। अगर खानम साहब मंजूर करें तो दो महीने की तनख्वाह पेश की, बल्कि उसके अलावा जो कहें देने को तैयार हूँ। मुझे यकीन नहीं कि मंजूर करेंगी। अच्छा तुम पूछो तो। बुआ हुसैनी खानम साहब के पास गई। मेरे नज़दीक उसका जाना बेकार था। मुझे यकीन था कि वह हरगिज मंजूर न करेंगी। फैज़ अली ने मेरे साथ वह सलूक किया था कि अगर मैं अपने बस में होती तो मुझे उनके साथ जाने में कोई एतराज़ ना होता। मैं सोचती थी कि जब इस आदमी ने घर बैठे इतना किया हो तो अपने यहाँ ले जाके ज़रूर निहाल कर देगा। बुआ हुसैनी ने आकर साफ़ जवाब दिया कि इनका बाहर ले जाना किसी तरह नहीं हो सकता। दुगनी तनख्वाह पर सही, चौगनी तनख्वाह पर भी नहीं, हम लोग बाहर नहीं जाने देते। खैर, जाने दो। बुआ हुसैनी चली गई तो मैंने देखा कि फैज़ अली की आँखों से टप टप आँसू गिरने लगे। मुझे बहुत तरस आया। बेवफाइयों का ज़िक्र किस्से कहानियों में पढ़ती थी तो मुझे अफसोस होता था। मैं उन्हें बहुत कहती थी। मुझे ख्याल आया कि अगर फैज़ अली का साथ न दिया तो मेरी बेवफाई में कोई शक न रहेगा। समझा जाएगा कि मैं उनके एहसानों को भूल गई। मैंने दिन में ठान लिया कि मैं उनका साथ ज़रूर दूँगी। अच्छा तो मैं चलूँगी। चलोगी? हाँ। कोई जाने दे या ना जाने दे, मैं ज़रूर चलूँगी। कैसे? चुप कर। अच्छा तो परसों रात को हम आएँगे। पहर रात रहे तुम्हें यहाँ से निकाल ले चलेंगे। देखो, धोखा ना देना, नहीं तो अच्छा ना होगा। मैं अपनी खुशी से चलने को कहती हूँ। तुमसे वायदा कर चुकी हूँ। मेरे वायदे को भी तो देखो। बहुत अच्छा देखा जाएगा। उस रात को फैज अली कोई डेढ़ पहर रात रहे, मेरे पास से उठ के चले गए। उनके जाने के बाद मैं सोचने लगी, वायदा तो कर लिया, मगर देखिए क्या होता है, जाऊँ या न जाऊँ। जब फैज़ अली की मोहब्बत और अपने वायदे का ख्याल आता था तो दिल कहता था ज़रूर जाना चाहिए, मगर दूसरी तरफ़ से आवाज़ आती थी, न जाओ, खुदा जाने क्या होगा।
खान का मकान चौक में बहुत ही हिफाजत की जगह पर था। पश्चिम की तरफ बाजार, उत्तर दक्षिण रंडियों के ऊंचे ऊंचे कमरे, एक तरफ बीबा जान का मकान, दूसरी तरफ हुसैनु बांदी रहती थी। पिछवाड़े मीर हुसैन अली साहब का दीवान खाना था। किसी तरफ से चोर का लगाव नहीं था। इस पर भी तीन पासी नौकर थे जो रात भर कोठे पर फिरते थे। जब से फैज़ अली का आना जाना शुरू हुआ था, मक्का पासी खास मेरे दरवाजे पर रहता था, क्योंकि फैज़ अली रात गए आया करते थे और पहर रात से चले जाते थे। मक्का दरवाजे बंद करने और ताले लगाने के लिए रखा गया था। फैज़ अली के आने के बाद काफ़ी देर तक चुपके चुपके चल निकलने के मशवरे हुआ किए। इतने में मक्का ने अंगड़ाई ली। मालूम हुआ जाग रहा है। फैज़ अली ने उसे कमरे में बुलाया, एक रुपया इनाम दिया और कहा, तुम आराम करो, हम जाग रहे हैं। कोई डर नहीं है, दरवाज़ा भेड़ देना, जाएंगे तो तुमको जगा देंगे। मक्का सलाम करके गया तो फैज़ अली ने कहा कि लो अब चलो। मैं उठी। दो जोड़े कपड़े दिन ही से गठरी में बांध रखे थे। गठरी बगल में दबा के फैज़ अली के पीछे हो ली। चलते चलते मुझे ऐसा मालूम हुआ कि कोई कान में कह रहा है कि उमराव न जा, कहा मान। अब जीने पर दो तीन सीढ़ी उतर चुकी तो ऐसा मालूम हुआ जैसे कोई हाथ पकड़े खींचता है कि न जा, मगर मैंने न माना। खानम का जीना उतर के हमने अकबरी दरवाजे का रास्ता लिया। नखास में बैलगाड़ी पहले से खड़ी थी। हम दोनों सवार हुए और चल निकले। हिंडोले के नाके से थोड़ी दूर जाके फैज़ अली का साइस घोड़ा लिए हुए मिला। वह भी बैलगाड़ी के साथ हो लिया। सुबह होते होते मोहनलालगंज पहुंचे। यहाँ सराय में दोपहर तक ठहरे। भटियारन से खाना पकवा के खाया। तीसरे दिन रायबरेली पहुंचे। यहाँ सफ़र के मुनासिब कपड़े खरीदे। मेरे दो जोड़े बनवाए। लखनऊ से जो कपड़े पहन के आई थी उतार के गठरी में बांध लिए। रायबरेली से दूसरी बैलगाड़ी किराए पर की और लालगंज पहुंच गए। रात फिर सराय में रहे। फैज़ अली ज़रूरी सौदे सुल्फ को बाजार गए। जिस कोठरी में हम थे उसके पास वाली कोठरी में एक देहाती रंडी उतरी हुई थी। नसीबन नाम था। कहने पाते से दुरुस्त थी। कपड़े भी अच्छे थे। थी तो देहाती, मगर जबान इतनी साफ थी कि कस्बाती मालूम होती थी। मेरी उससे देर तक बातें हुआ की। वह पहचान गई कि मैं भी रंडी हूँ। मैंने कह दिया कि फैज़ाबाद की हूँ, बहुत दिनों से इनके घर बैठ गई हूँ, इनके साथ उन्नाव जा रही हूँ, लखनऊ से आ रही हूँ। उसने पूछा कि तुम लखनऊ से उन्नाव जाती हो तो सीधा रास्ता छोड़कर इस बीहड़ रास्ते से क्यों जा रही हो?
मैंने कहा कि इन्हें रायबरेली में काम था। वह बताने लगी कि इधर का रास्ता बहुत खराब है। डाकुओं के मारे मुसाफिरों का आना जाना बंद है। पुलिया के बीहड़ों में सैकड़ों को लूट लिया और उन्नाव का रास्ता उधर होकर ही है। तुम तीन आदमी हो, जिसमें दो मर्द, एक औरत जात। तुम्हारे हाथ गले में भी गहना है। तुम्हारी क्या हकीकत है जब वहाँ बारातें लुट जाती हैं? मैंने तकदीर का सहारा लेकर बात टाल दी और पूछा कि तुम कहाँ जाओगी? नसीबन, हम तो गदाई की निकल हैं। गदाई क्या? समझी नहीं। ए लो, गदाई नहीं जानती? कैसी पतुरिया हो? बहन, मैं क्या जानूं? इनके साथ हूँ। वैसे यह जानती हूँ कि गदाई के मानी है भीख मांगना। हमारे दुश्मन मांगे भीख, और सच पूछो तो मैं कहूँ पतुरिया की जात तो भीख मंगनी ही है, इसमें डेरेदार हो या ना हो। हाँ सच तो है, मगर मुझे मालूम नहीं कि गदाई किसको कहते हैं। साल में एक बार हम लोग घर से निकल के गांव-गांव फिरते हैं, अमीर रईसों के मकानों पर जाके उतरते हैं। जो कुछ जिसकी हैसियत होती है हमें दे देता है, कहीं मुजरा होता है कहीं नहीं। दूसरे दिन मुंह अंधेरे हम सराय से रवाना हुए। नसीबन की गाड़ी हमारे पीछे पीछे थी। फैज अली घोड़े पर सवार थे। हम और नसीबन बातें करते जा रहे थे। थोड़ी दूर चल के गांव नजर आया जहां नसीबन को जाना था। उसने हमें दिखाया, सड़क के किनारे खेत थे जिनमें कुछ लड़कियां पानी दे रही थी, कुछ निराई कर रही थी, कुछ पुर चला रही थी और एक मुस्टंड औरत धोती बांधे बैल हाँक रही थी। नसीबन ने कहा, ये सब पतुरियां हैं। मैंने दिल में सोचा कि आखिर इन्हें पथुरिया कौन कहेगा। मेहनत आदमियों से ज्यादा करें और शक्ल सूरत लखनऊ की घसियारनों जैसी। दो ही तीन कोस गए होंगे कि बहुत से सवार और पैदलों ने आकर घेर लिया। इधर भी सब पहले से मुस्तैद थे। दोनों तरफ से गोलियां चली, फिर तलवारें निकल आईं। इस लड़ाई में फैज अली मेरी गाड़ी के आसपास ही रहे। मैं गाड़ी के अंदर बैठी दुआएं पढ़ रही थी। मेरा कलेजा हाथों उठल रहा था कि देखिए क्या होता है। कभी कभी गाड़ी का पर्दा खोल के देखती कि यह गिरा, यह मरा। आखिर दोनों तरफ से बहुत जख्मी हुए। हमारे साथ पचास साठ आदमी थे। राजा ध्यान सिंह के आदमी बहुत से थे। एक एक पर दस दस टूट पड़े। फैज अली मौका पाकर निकल गए। दस बारह आदमी गिरफ्तार हुए। मैं भी गिरफ्तार हुई। गाड़ीवान तो मिन्नतें करके छूट गया और जख्मी सवार को वहीं पटक के रायबरेली की तरफ रवाना हो गया। बाकी गिरफ्तार आदमियों की मुश्कें कसी गई।
मैं राजा साहब के सामने हाजिर की गई। उन्होंने पूछा, बाई साहिबा लखनऊ से आई हैं? मैंने हाथ बाँध के कहा, हुजूर, कसूरवार हूँ, लेकिन गौर से देखा जाए तो ऐसा कसूर भी नहीं। औरत जात जाल फरेब से आगाह नहीं। मैं क्या जानती थी ये लोग कौन हैं? राजा साहब ने अपने आदमियों से कहा, देखो, हिम्मत खेड़े से एक बैलगाड़ी ले लो। लखनऊ की रंडियाँ हमारे देश की पतुरिया नहीं हैं कि रात भर महफिल में नाचें और दिन को बारात के साथ दस दस कोस नाचती जाएँ। मैंने कहा, हुजूर को खुदा सलामत रखे। आदमी गए, गाड़ी ले आए। मुझे गाड़ी पर बिठाया गया, बाकी गिरफ़्तार आदमी मुश्कें कसी ले जाए गए। गढ़ी कोई पाँच कोस पर थी। वहाँ पहुंचकर वे लोग तो नहीं मालूम कहाँ भेज दिए गए। मैं कोर्ट में बुलाई गई। साफ़ सुथरा मकान रहने को दिया गया। दो आदमी खिदमत को मुकर्रर हुए। मकान, पक्का खाना, पूरियाँ, कचौड़ियाँ, मिठाई तरह तरह के अचार खाने को आए। लखनऊ छोड़ने के बाद आज रात को खाना तबीयत भर के खाया। दूसरे दिन पहर चढ़े, राजा साहब ने बुला भेजा। राजा साहब अच्छा हमने तुमको रिहा किया। फैजू और फजलू दोनों बदमाश निकल गए। बाकी जो गिरफ़्तार हुए हैं, लखनऊ भेजे जा रहे हैं, वहाँ पहुंचकर सजा पाएँगे। बेशक तुम्हारा कोई कसूर नहीं, मगर आइंदा ऐसे लोगों से न मिलना। अगर तुम्हारा जी चाहे तो दो चार दिन यहाँ रहो। हमने तुम्हारे गाने की बहुत तारीफ़ सुनी है। मुझे नसीबन की वह बात याद आई कि राजा साहब के पास लखनऊ की कोई रंडी है। हो न हो, उसी ने मेरी तारीफ़ की होगी। मैंने पूछा, हुजूर ने किससे सुना? अच्छा यह भी मालूम हो जाएगा। थोड़ी देर बाद लखनऊ की वह रंडी तलब हुई। वह सिवा खुर्शीद की और कौन होती? खुर्शीद दौड़कर मुझसे चिपट गई, दोनों मिल के रोने लगी। आखिर खुर्शीद राजा साहब के डर से अलग होकर अदब से बैठी। साजिंदे तलब हुए। मुझे रिहाई की खबर पहले ही मालूम हो गई थी और मैंने मौके के मुताबिक एक गज़ल कह ली थी। सुनाई तो एक एक शेर पर राजा साहब और सभी बहुत खुश हुए। बेखुदी का समा हो गया, बहुत दाद मिली। पहला शेर यह था, कैदी उल्फते सयाद रिहा होते हैं, आज हम बादिले नाशाद रिहा होते हैं। यानी कैद करने वाले की मोहब्बत से रिहा होने पर कैदी के दिल को दुख है। और आखिरी शेर था, ए अदा कैदे मोहब्बत से रिहाई मालूम, कब असीरे गमे सयाद रिहा होते हैं। ए अदा, मोहब्बत की कैद से कहीं रिहाई होती है और कहीं कैद करने वाले के गम से कैदी छुटकारा पाता है।
सुन के राजा साहब ने पूछा, ये अदा कौन है? खुर्शीद, यह इन्हीं का तखल्लुस है, इन्हीं की कही हुई गज़ल है। इसके बाद जलसा बर्खास्त हुआ। राजा साहब अंदर रसोई खाने चले गए। मुझसे खुर्शीद की खूब खूब बातें हुई। उसने बताया, मेरा कोई कसूर नहीं। राजा साहब और खानम साहब से बहुत दिनों से लाग डॉट थी। राजा साहब ने कई मर्तबा बुलवाया, मगर खानम ने साफ इनकार कर दिया, आने न दिया। आखिर ऐश बाग के मेले में इनके आदमी लगे हुए थे, मुझे ज़बरदस्ती उठा लाए। जब से यही हूँ, हर तरह से मेरी खातिर होती है, हर तरह का आराम है। इन मुए गंवारों में जी तो नहीं लगता, मगर मेरी तबीयत रंडीपन के खिलाफ है। एक आदमी का सहारा है, बाकी सब हुक्म के ताबेदार हैं। और फिर यही मेरा वतन है, इसी इलाके में पैदा हुई थी। यहाँ की हर चीज़ मुझे पसंद है। मैंने पूछा, लखनऊ जाने का इरादा नहीं है? तो कहने लगी कि भाई मुझे तो माफ़ करो, यहीं रहो। मैंने कहा, मैं न रहूँगी, लखनऊ भी न जाऊँगी, जहाँ खुदा ले जाएगा चली जाऊँगी। इसके बाद मैं पंद्रह बीस दिन तक गढ़ी में रही। फिर एक दिन राजा साहब से मौका पाकर जाने की इजाज़त मांगी। उन्होंने पूछा, कहाँ जाओगी? मैंने कहा, लखनऊ तो हरगिज़ न जाऊँगी, वहाँ जाने का मुँह नहीं, सब हंसेंगे, इसीलिए पहले तो कानपुर जाऊँगी, फिर देखा जाएगा।